हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने ही यूट्यूब चैनल learning cafe में। आज के वीडियो में रुक्मिणी प्रकाशन बिहार SSC 3rd CGL का सेट 10 शुरू करेंगे। सेट 9 तक का वीडियो चैनल पर अपलोड है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं या प्लेलिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देख लीजिएगा। अगर आप लोगों के पास ये प्रैक्टिस सेट है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो टेंशन नहीं लेना है, पूरे बुक का पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो चलिए सेट 10 को शुरू कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, ह्वेनसांग भारत के किस विश्वविद्यालय में 6 वर्षों तक पठन पाठन किया था? ह्वेनसांग भारत के नालंदा विश्वविद्यालय में 6 वर्षों तक पठन पाठन किया था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा नालंदा। ह्वेनसांग भारत हर्षवर्धन के दरबार में आए थे। ह्वेनसांग चीनी यात्री थे जो 629 से 644 ईस्वी के बीच भारत में निवास किया था। ये नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किया और अध्यापक का भी कार्य किया। हर्षवर्धन ने ह्वेनसांग को राजकीय अतिथि का दर्जा दिया तथा अपना दूत बनाकर चीन भेजा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस राजा का नाम बताएं जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। मगध, ऑप्शन बी हो, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। सर्वप्रथम युद्ध में हाथी का प्रयोग मगध के शासक ने अंग या चंपा के विरुद्ध युद्ध में किया। अंग महाजनपद पराजित हुआ। उस समय अंग महाजनपद का शासक ब्रह्मदत्त एवं मगध का शासक बिंबिसार था। बिंबिसार ने गिरिब्रज को अपनी राजधानी अपनी राजधानी जो है गिरिब्रज को बनाया। बिंबिसार की हत्या उसके पुत्र अजातशत्रु ने कर दिया तथा मगध की गद्दी पर बैठा। अगला क्वेश्चन, दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनाने की योजना सर्वप्रथम किसने बनवाया? हाजी बेगम, ऑप्शन ए हो जाएगा। दिल्ली में हुमायूं का मकबरा बनाने की योजना सर्वप्रथम हाजी बेगम के द्वारा बनाया गया था। हुमायूं का मकबरा अकबर कालीन प्रथम वास्तुकला का उदाहरण है। हुमायूं के मकबरा का मुख्य वास्तुकार मिराक मिर्जा गियास था। अकबर का मकबरा सिकंदरा में स्थित है, इसका निर्माण जहांगीर ने किया। बाबर का मकबरा काबुल में स्थित है। क्रिप्स मिशन भारत में कब आया? क्रिप्स मिशन भारत में 1942 ईस्वी में आया, जिसे महात्मा गांधी ने अग्रिम भुगतान का चेक कहते हुए अस्वीकार कर दिया। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा 1942 में। क्रिप्स मिशन ब्रिटिश सरकार द्वारा द्वितीय विश्व युद्ध में भारतीयों का सहयोग प्राप्त करने के लिए किया गया एक असफल प्रयास था, जो 1942 के मार्च के उत्तरार्ध में सर स्टेफोर्ड क्रिप्स की अध्यक्षता में भारत आया था। 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन भारत भेजा गया। 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव लॉर्ड लिनलिथगो द्वारा लाया गया था।
निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? मुहम्मद बिन तुगलक ने पहली बार सती प्रथा रोकने का प्रयास किया। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। अकबर एवं पुर्तगाली गवर्नर अल्बुकर्क ने भी सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण व्यवस्था को लागू किया था। फिरोज शाह तुगलक को सल्तनत कालीन अकबर कहा जाता है। इल्तुतमिश ने लाहौर के स्थान पर दिल्ली को सल्तनत की राजधानी बनाया। दिल्ली सल्तनत में इक्ता प्रणाली का प्रारंभ इल्तुतमिश ने किया। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास ने रामचरितमानस किसके शासनकाल में लिखी? तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना अकबर के काल में लिखी। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा अकबर। तुलसीदास अकबर के समकालीन थे। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णकाल कहा जाता है। जहांगीर के काल को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस मुगल शासक ने संगीत और नृत्य पर प्रतिबंध लगाया था? औरंगजेब। भारतीय शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखी गई। औरंगजेब इस्लाम धर्म के सुन्नी संप्रदाय को मानता था, उसे जिंदा पीर कहा जाता है। कहाँ पर प्राप्त अशोक के अभिलेख के निचले भाग में मयूर का चिन्ह अंकित है? अशोक के लौरिया नंदनगढ़ चंपारण बिहार स्थित स्तंभ लेख के निचले भाग में मयूर का चिन्ह अंकित है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा लौरिया नंदनगढ़। अशोक के इतिहास की संपूर्ण जानकारी हमें उनके अभिलेखों से मिलती है। अब तक अशोक के करीब 40 अभिलेख प्राप्त हुए हैं। इन सभी अभिलेखों में चार लिपियों का प्रयोग किया गया है, ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक एवं अरमाइक। अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप को अशोक के शिलालेख पढ़ने में जो है सफलता मिली। भारत में मुद्रा आपूर्ति की स्थिति स्थिति के संबंध में कहा जा सकता है कि, तो इसके संबंध में जनता के पास मुद्रा बैंकों में जमा से कम है। 2022 में BBC Indian sports women of the year award किसे दिया गया है? मीराबाई चानू को। जो वन चक्रवातों के अवरोधकों का कार्य करते हैं वे वन कौन से हैं? मैंग्रोव वन। डेल्टाई प्रदेश में मैंग्रोव वन पाया जाता है जो चक्रवात की गति को रोक देता है। मैंग्रोव वन समुद्र तटीय क्षेत्रों के लवणीय भागों में पाया जाता है। भारत में सुंदरवन डेल्टा में मैंग्रोव वन सर्वाधिक पाया जाता है, जिसमें सुंदरी वृक्ष की प्रधानता होती है। सुंदरवन का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा किसने कहा था?
पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा मेगस्थनीज ने कहा था, तो ऑप्शन जो है इसका सी राइट आंसर हो जाएगा मेगस्थनीज। सेल्यूकस निकेटर का राजदूत मेगस्थनीज जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में राजदूत बनकर आया था, उसने अपनी पुस्तक इंडिका में पाटलिपुत्र को पालीब्रोथा कहा है। ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है जो हर्षवर्धन के काल में भारत आया। फाहियान चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में भारत आया। चंद्रग्रहण के दौरान चंद्रमा पर पड़ने वाली पृथ्वी की छाया को कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में। चर्चित पुस्तक मेड इन चाइना के भारतीय लेखक हैं Parinda Joshi. Option A right answer हो जाएगा परिंदा जोशी। अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस कब मनाया जाता है? पंद्रह अक्टूबर को। अंतर्राष्ट्रीय महिला अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस पंद्रह अक्टूबर को मनाया जाता है। चौबीस अक्टूबर को यूएन स्थापना दिवस मनाया जाता है। इकतीस अक्टूबर को इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि मनाया जाता है। चौदह अक्टूबर को विश्व मानक दिवस मनाया जाता है। सोलह अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। बोध गया के महाबोधि मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ था? गुप्त वंश के काल में। ऑप्शन सी हो जाएगा। भारत में सर्वप्रथम गुप्त काल में ही मंदिर का निर्माण प्रारंभ हुआ। महाबोधि मंदिर का निर्माण भी गुप्त काल के अंत में हुआ। महाबोधि मंदिर का संबंध महात्मा बुद्ध से है। मथुरा कला में सर्वप्रथम बुद्ध की मूर्ति बनाई गई। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब हुआ? योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन एक जनवरी 2015 ईस्वी में किया गया। ऑप्शन इसका जो है ए राइट आंसर हो जाएगा। एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं एवं इसके उपाध्यक्ष को केंद्रीय कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त होता है। हदीस है एक, हदीस जो है ये क्या है? तो हदीस मोहम्मद साहब के कथनों और उनके जीवन से संबंधित घटनाओं का संग्रह है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। वर्ण व्यवस्था से संबंधित पुरुष सूक्त मूलतः निम्न में से किसमें पाया जाता है? ऋग्वेद में पाया जाता है। बहमनी राज्य की प्रथम राजधानी निम्नलिखित में से कौन सी थी? Gulbarga. Option B right answer हो जाएगा। तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने बहमनी साम्राज्य की स्थापना की एवं गुलबर्गा को राजधानी बनाया। और इसके बाद जो है तथा शिहाबुद्दीन अहमद प्रथम ने बीदर को राजधानी बनाया था। बहमनी राज्य का विघटन हो गया, जिसके फलस्वरूप गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर, बरार और अहमदनगर के राज्यों का उदय हुआ। किस चोल राजा ने जल सेना प्रारंभ की थी? राजराज प्रथम ने। एन बीरेन सिंह किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं? मणिपुर के। भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना कहाँ हुई?
तारापुर में। भारत में प्रथम न्यूक्लियर ऊर्जा स्टेशन की स्थापना तारापुर में की गई थी। भारत का प्रथम न्यूक्लियर रिएक्टर की स्थापना 1956 ईस्वी में अप्सरा के नाम से किया गया। यह अनुसंधान रिएक्टर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन थे? महामाया प्रसाद सिन्हा बिहार का प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री थे। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, महामाया प्रसाद सिन्हा। महामाया प्रसाद सिन्हा 5 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 28 जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक मुख्यमंत्री रहे। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह थे। बिहार के प्रथम दलित मुख्यमंत्री भोला पासवान शास्त्री थे। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री मोहम्मद यूनुस बने थे, आज़ादी से पहले। अगला क्वेश्चन देखिए, सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक कौन हैं? सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक बिंदेश्वर पाठक है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, बिंदेश्वर पाठक। संविधान के निम्नांकित में से किस प्रावधान के अंतर्गत भारतीय संसद को नया राज्य बनाने का अधिकार है? अनुच्छेद तीन के तहत। वन अरेंजर्स मर्डर नामक पुस्तक के लेखक है Chetan Bhagat. Option B right answer हो जाएगा, चेतन भगत। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम को रोकने का प्रयास किया गया है? अनुच्छेद तेईस में। संघीय संसद का निम्न अथवा लोकप्रिय सदन आप किसे संबोधित करते हैं? लोकसभा को। संसदीय संसद का लोकसभा को लोकप्रिय सदन के रूप में संबोधित किया जाता है। राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। राज्यसभा को विघटित नहीं किया जा सकता है। लोकसभा का गठन अनुच्छेद इक्यासी के अंतर्गत किया जाता है। भारत के वे पहले उपराष्ट्रपति जिनकी कार्यकाल के दौरान मृत्यु हुई थी वे कौन थे? एकमात्र उपराष्ट्रपति कृष्णकांत जिनकी मृत्यु कार्यकाल में हुई, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कृष्णकांत। भारतवर्ष में सर्वप्रथम दूरभाष का प्रादुर्भाव किस वर्ष हुआ? 1850 में। भारत में वर्ष 1850 में सर्वप्रथम टेलीग्राफ सेवा कोलकाता और डायमंड हार्बर के बीच शुरू हो गई। निम्न में से कौन पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करता है? ग्यारहवीं अनुसूची, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया और अनुच्छेद 243 ए से पी तक के आधार पर पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया। चौहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा संविधान में बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई जो नगर पालिकाओं से संबंधित है तथा इसमें 18 विषय जोड़े गए। भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू है। भारत के आर्थिक नियोजन के क्षेत्र में एक शोषण विहीन समाज की स्थापना के उद्देश्य से किसने सर्वोदय योजना प्रस्तुत की थी?
जयप्रकाश नारायण। 1950 में सर्वोदय योजना का प्रारंभ जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया। 1945 ईस्वी में श्री एम एन राय ने जॉन योजना बनाई। 1944 ईस्वी में भारत सरकार ने नियोजन एवं विकास विभाग नामक नया विभाग खोला। अगला क्वेश्चन देखिए, 21 अप्रैल को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को, विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को। पूर्ण स्पर्धा में कीमत का लेन देन आप किसे मानते हैं? पूर्ण स्पर्धा में फर्म में प्रवेश करना एवं बाहर निकालना दोनों आसान होता है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, फर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भूटान की मुद्रा क्या है? तो भूटान की मुद्रा को निगुलट्रम कहते हैं। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। उस राजा का नाम जो खिलजी वंश से संबंधित नहीं है, मलिक काफूर। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का सफल सेना नायक था, जिसे 1000 दिनार में गुजरात अभियान में खरीदा था। गुलाम वंश के शासन को समाप्त कर 1290 ईस्वी में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने खिलजी वंश की स्थापना की। इसने अपनी राजधानी किलखोरी को बनाया। दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन ने मलिक काफूर को भेजा। खिलजी वंश का शासनकाल 1290 से 1320 ईस्वी तक था। अंग्रेजों ने सिक्के ढालने की टकसाल सर्वप्रथम कहाँ स्थापित की? सर्वप्रथम सबसे पहले जो है कलकत्ता में। भारत के उस राज्य का नाम बताएं जहां जंगली गधों का एकमात्र अभ्यारण्य स्थित है। गुजरात में। एकमात्र ग्रह जहां दिन की लंबाई उसके वर्ष की अपेक्षा अधिक है। एकमात्र ग्रह शुक्र जहां दिन की लंबाई उसके वर्ष की अपेक्षा अधिक है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा शुक्र। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? जी नागेश्वर राव। लोक लेखा समिति अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे पेश करती है? लोकसभा अध्यक्ष को। लोक लेखा समिति सीएजी की रिपोर्ट की समीक्षा कर अपना रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को सौंपता है। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं और इसका अध्यक्ष विपक्षी पार्टी के नेता होते हैं। किस भारतीय राज्य में ईसाई जनसंख्या का प्रतिशत उच्चतम है? मिजोरम राज्य में। आसरा, संपूर्ण पोषण और विद्या कनुका किस राज्य की योजनाएं हैं? आंध्र प्रदेश की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नागरिक सम्मान की आकृति पीपल के पत्ते के समान होती है? भारत रत्न की। भारत रत्न सम्मान की आकृति पीपल के पत्ते के समान होता है। भारत रत्न पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ, जिसे जनता पार्टी की सरकार द्वारा 1978 में बंद कर दिया गया था, किंतु 1980 में कांग्रेस सरकार ने इसे फिर से शुरू किया। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन भारत रत्न प्राप्त, प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति हैं।
सत्यम शिवम सुंदरम किसका आदर्श वाक्य है? तो ये जो है दूरदर्शन का। आरबीआई ने किस शहर में रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया है? बेंगलुरु में। वर्ल्ड एथलेटिक्स ने किसे वुमेन ऑफ द ईयर 2021 घोषित किया है? अंजू बॉबी जॉर्ज को। जलवायु संकट से निपटने हेतु किन एशियाई देश या देशों ने एक समझौता किया है? इजराइल, जॉर्डन, यूएई सभी। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ओडिशा में किस नदी पर 110 करोड़ रुपए की लागत से रोपेक्स जेटी परियोजना बनाने की घोषणा की गई है? धामरा नदी। कांच को गहरा नीला रंग किससे मिलता है? कांच को गहरा नीला रंग कोबाल्ट ऑक्साइड से मिलता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कोबाल्ट ऑक्साइड। कोबाल्ट ऑक्साइड से गहरा नीला रंग और कांच में गहरा काला रंग रजत ब्रोमाइड से मिलता है। दूध को कुछ देर खुले में रखे जाने पर उनका स्वाद खट्टा हो जाता है, यह किसके बनने के कारण होता है? लैक्टिक अम्ल। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दूध से दही बनने की प्रक्रिया में लैक्टिक नामक जीवाणु का योगदान होता है। दूध में लैक्टिक अम्ल, नींबू में सिट्रिक अम्ल, अचार और सिरका में एसिटिक अम्ल, इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। वायुमंडल में ओजोन परत के ह्रास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक द्रव्य उत्तरदायी है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सीएफसी गैस को फ्रीऑन गैस भी कहते हैं। शीतकाल में पौधे पाले में मर जाते हैं, क्यों? क्योंकि ऊतकों की यांत्रिक क्षति और शुष्कन हो जाता है। मानव में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट कौन सा है? यूरिया। मानव में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट यूरिया है। यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा छियालीस प्रतिशत है। सबसे बड़ा जीवित पक्षी कौन सा है? सबसे बड़ा जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग है। ऑप्शन बी हो जाएगा शुतुरमुर्ग। भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर है। डोडो एक पक्षी है जो विलुप्त हो चुका है। अगला क्वेश्चन देखिए, डेंगू ज्वर का कारण है? तो ये वायरस के कारण होता है। थैलासीमिया एक अनुवांशिकी बीमारी है। थैलासीमिया जो है ये एक अनुवांशिक बीमारी है। यह किसको प्रभावित करती है? तो थैलासीमिया एक अनुवांशिक बीमारी है जिस जिसे होने से यह रुधिर खून को प्रभावित करती है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा रुधिर। असमान वेग और एक समान त्वरण के साथ चल रहे पिंड के लिए, असमान वेग एवं एक समान त्वरण के साथ चल रहे पिंड के लिए वेग समय ग्राफ रैखिक होता है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, वेग समय ग्राफ रैखिक होता है।
ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? ऑपरेशन फ्लड का संबंध भारत में दुग्ध की उत्पादन क्षमता को बढ़ाना है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, दुग्ध उत्पादन से। दुग्ध उत्पादन को बढ़ाना श्वेत क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। श्वेत क्रांति या ऑपरेशन फ्लड के जन्मदाता डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। श्वेत क्रांति की शुरुआत 1970 ईस्वी में हुआ। ध्वनि की आवृत्ति एन, तरंगदैर्ध्य लैम्डा और चाल वी के बीच क्या संबंध है? तो इस सब के बीच में जो है ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, N equal to V by lambda. Next question देखिए, सुमिलित करने वाला है, तो चलिए इसको मिलान कर लेते हैं। तो ऑप्शन ए देखिए, हाइड्रोलिक दाब का सिद्धांत ये किसने दिया था? तो ये पास्कल ने दिया था। गति के जड़त्व का सिद्धांत गैलीलियो ने। सौर प्रणाली का हीलियोसेंट्रिक सिद्धांत ये किसने दिया था? तो कॉपरनिकस। गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम ये किसने दिया था? तो न्यूटन ने दिया था। तो ऑप्शन जो है बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी मिलान करने वाला है, तो चलिए मिलान कर लेते हैं। पहला देखिए फर्मी, तो एक फर्मी इक्वल टू होता है ten to the power minus fifteen metre. Angstrom, एक एंगस्ट्रम बराबर होता है ten to the power minus ten metre. एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre. इसके बाद देखिए पार्सेक, एक पार्सेक इक्वल टू होता है three point zero eight into ten to the power sixteen metre. तो इसका राइट आंसर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्नोटाइट किसका अयस्क है? तो कार्नोटाइट यूरेनियम धातु का अयस्क है, ऑप्शन डी हो जाएगा। यूरेनियम को आशा धातु कहा जाता है। भारत में यूरेनियम का सर्वाधिक उत्पादन झारखंड के जादूगोड़ा में होता है। पिंच ब्लेंड यूरेनियम धातु का अयस्क है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम धातु का अयस्क है। निम्नलिखित में से संतृप्त वसा अम्ल छांटिए। पॉमिटिक अम्ल संतृप्त अम्ल है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पॉमिटिक अम्ल। मम्स है, तो मम्स एक विषाणु द्वारा उत्पन्न रोग है जो गले से संबंधित रोग है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, विषाणु द्वारा उत्पन्न रोग। यहाँ पे देखिए सूची एक को दो के साथ मिलान करने वाला है, तो चलिए मिलान कर लेते हैं। ऑप्शन ए देखिए सर्दी, सर्दी किसके कारण होता है? तो ये वायरस के कारण होता है। इसके बाद फाइलेरिया, फाइलेरिया जो है परजीवी कृमि के कारण होता है। मलेरिया, मलेरिया जो है परजीवी प्रोटोजोआ के कारण होता है। आंत्रज्वर बैक्टीरिया के कारण होता है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष यान में ऑक्सीजन की आपूर्ति के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले एक कोशिकीय शैवाल का नाम है क्लोरेला। कैल्शियम कार्बाइड पर पानी गिराने से उत्पन्न गैस होती है एसिटिलीन गैस, ऑप्शन डी हो जाएगा एसिटिलीन। कुछ ऑटोमोबाइल्स में पीले रंग के अतिरिक्त हेडलाइट्स क्यों लगे होते हैं?
पीला प्रकाश कोहरे को बेध देता है तथा कोहरे भरी रात में मार्ग को प्रकाशित रखता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटकों में शामिल है लाइम, सिलिका और एलुमिना। इंसुलिन स्रावित होती है, तो इंसुलिन जो है ये पेनक्रियाज या अग्न्याशय में स्रावित होती है। अवतल लेंस के मुख्य फोकस पर मिलती हुई प्रतीत होने वाली प्रकाश किरण अपवर्तन के बाद डैश निकलेगी, तो अपवर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समानांतर निकलेगी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी में निम्नलिखित समूहों में से किस तत्व समूह को बाद में तालिका में जगह मिली? स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम को। सोल्डर किसकी मिश्र धातु है? तो सोल्डर जो है टीन और सीसा की मिश्र धातु है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए रीजनिंग और मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद रीजनिंग और मैथमेटिक्स का क्वेश्चन जो है सॉल्व कीजिए आराम से, या वीडियो को रोक करके वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन सबको सॉल्व कीजिए। मैं इसका राइट आंसर जो है टिक कर देता हूँ, उसके बाद आप अपना सही उत्तर मिला लीजिएगा। किन्हीं दो संख्याओं का योग तथा गुणनफल क्रमशः ग्यारह तथा अठारह है, तो उनके व्युत्क्रमों का योग कितना होगा? उनके व्युत्क्रमों का योग ग्यारह बाई अठारह होगा, ऑप्शन बी राइट आंसर। यदि एक संख्या का एक तिहाई उसकी क्रमानुयायी संख्या के पांचवें भाग से एक अधिक है तो वह संख्या क्या होगी? वह संख्या नौ होगी, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दो हज़ार। इसके बाद उनासी का सही उत्तर ऑप्शन डी पच्चीस सौ, अस्सी का राइट आंसर ऑप्शन डी सोलह पाई। क्वेश्चन नंबर इक्यासी का राइट आंसर ऑप्शन डी सात एंड हाफ वर्ष। क्वेश्चन नंबर बिरासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा तेईस। क्वेश्चन नंबर तिरासी का सही उत्तर जो है ऑप्शन बी होगा आठ। चौरासी का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा तीन बाई आठ। क्वेश्चन नंबर पचासी का राइट आंसर ऑप्शन डी दो बाई नौ। क्वेश्चन नंबर छियासी का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा नौ हज़ार रुपया। नब्बे देखिए, नब्बे का जो है सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा दस। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी देखिए, सतासी के बाद अट्ठासी का जो है राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह। नवासी का सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा बीस वर्ष बीस दिन। इसके बाद नब्बे देखिए, नब्बे का जो है राइट आंसर ऑप्शन सी होगा तीस डिग्री। इक्यानवे का सही उत्तर ऑप्शन बी बासठ एंड हाफ। बिरानवे का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा सैंतीस। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखिए, तिरानवे का जो है सही उत्तर ऑप्शन जो है डी हो जाएगा, उपर्युक्त में से कोई नहीं।
तिरानवे का जो है राइट आंसर, तिरानवे का right answer one by N होगा, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, इनमें कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखिए, चौरानवे का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा दो सौ तैंतालीस। पंचानवे का सही उत्तर जो है ऑप्शन बी होगा सात। इसके बाद छियानवे का सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा तीन सौ साठ। क्वेश्चन नंबर संतानवे का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा जीरो पॉइंट एट सिक्स। अंठानवे का सही उत्तर ऑप्शन सी पंद्रह वर्ष। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देखिए, निन्यानवे का सही उत्तर जो है ऑप्शन जो है बी राइट आंसर हो जाएगा सात। क्वेश्चन नंबर नब्बे, नब्बे का जो है right answer, sorry question number एक सौ, सौ का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा रूट तीन प्लस रूट फाइव। इसके बाद रीजनिंग का क्वेश्चन है, तो आप टेलीग्राम से इसका पीडीएफ डाउनलोड करके सॉल्व कर लीजिए या वीडियो को रोक करके आप सॉल्व कीजिए। इसका राइट आंसर मैं टिक कर देता हूं, तो आप मिला लीजिएगा। निर्देश दिया गया है, निर्देश पढ़िए और क्वेश्चन नंबर 101 और 2 को सॉल्व करना है, तो 101 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा 28। क्वेश्चन नंबर 102 का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। क्वेश्चन नंबर 103 का जो है राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 104, 104 का सही उत्तर ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 105 का जो है राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। निर्देश को पढ़िए, पढ़ने के बाद क्वेश्चन 106 से 108 सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर 106 का जो है राइट आंसर ऑप्शन सी होगा। 107 का ऑप्शन बी, क्वेश्चन नंबर 108 का ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 109 देखिए, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 110 का सही उत्तर ऑप्शन डी। 111 का जो है राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, क्वेश्चन नंबर 111 का। इसके बाद 112 का राइट आंसर ऑप्शन बी 9 मीटर। 113 का सही उत्तर ऑप्शन बी एक सौ बिरानवे। एक सौ चौदह का राइट आंसर ऑप्शन बी बारह पॉइंट सिक्स मीटर। इसके निर्देश पढ़ के 115 से 16, तो चलिए निर्देश पढ़िए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 115 जो है इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, केवल निष्कर्ष एक निकलता है। 116 का सही उत्तर ऑप्शन डी, केवल निष्कर्ष दो निकलता है। 117 का राइट आंसर ऑप्शन बी 14। क्वेश्चन नंबर 118 का सही उत्तर ऑप्शन सी। 119 का ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 120, 120 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 121 का राइट आंसर ऑप्शन सी। 122 का जो है राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। 123 का सही उत्तर ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 124 का राइट आंसर ऑप्शन ए दक्षिण। 125 का ऑप्शन डी। 126 का सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा तीन। क्वेश्चन नंबर 127 का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 128 का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा 12। 128 के बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 129, 129 का जो है राइट आंसर आपको ऑप्शन ए हो जाएगा।
निर्देश पढ़ पढ़ने के बाद 130 से 32, क्वेश्चन नंबर 130 का राइट आंसर ऑप्शन डी, 131 का ऑप्शन डी, 132 का भी ऑप्शन डी पालक होगा। 133 का ऑप्शन डी अशोक की केवल पुत्रियां हैं। 134 का ऑप्शन डी 81, 135 का ऑप्शन सी, 136 देखिए 136 का ऑप्शन बी, 137 का ऑप्शन डी। इसके बाद 138 का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा इक्यासी सौ। इसके बाद एक सौ उनचालीस का ऑप्शन सी होगा चार। क्वेश्चन नंबर 140 देखिए तो 140 का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आपके एक लाइक से मेरा मोटिवेशन बना रहता है। ये निर्देश पढ़िए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 141 का राइट आंसर ऑप्शन बी होगा 80 किलोमीटर लगभग। इसके बाद एक सौ एक सौ बयालीस का ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 143 सही उत्तर ऑप्शन बी। 144 का सही उत्तर जो है ऑप्शन सी होगा। 145 का राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा तीन। 146 देखिए क्वेश्चन नंबर 146 का सही उत्तर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी चार लड़के और तीन कुत्ते। 148 ऑप्शन बी पिता की बहन बुआ। एक सौ उनचास का right answer option C panther. 150 तो 150 का जो है राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में सेट टेन कंप्लीट हो गया। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए। इससे पहले चैनल पर हमने Spark publication Bihar SSC third CGL का प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करा दिया है। प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, या चैनल के प्ले लिस्ट में जाके आप वो वीडियो सब देखिए, सेट लग सेट देखिए और अपना स्कोर कमेंट सेक्शन में बताइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।